हेलो नमस्कार, जय हिंद। दिल्ली की शिक्षा मंत्री अतीशी ने अभी हाल ही में बयान जारी किया है कि केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लागू करना चाहती है।
arvind kejriwal की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा राजनीतिक षड्यंत्र प्लान किया जा रहा है। हमें विश्वसनीय सूत्रों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार, भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगाने वाली है।
तो rashtrapati shasan क्या होता है, किस प्रकार से लागू होता है राष्ट्रपति शासन, क्या कब तक राष्ट्रपति शासन लागू हो सकता है दिल्ली में और क्या संभावना है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस विडियो में प्रोवाइड कराएंगे। तो विडियो को पूरा देखें और विडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर ले, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव विडियो आपको समय समय से मिलते रहे। देखते हैं अनुच्छेद है 356। अनुच्छेद 356 जो है संवैधानिक तंत्र की विफलता के बारे में बात करता है और इसी की आम बोलचाल की भाषा में राष्ट्रपति शासन बोलते हैं। संवैधानिक तंत्र की विफलता, इसी को राष्ट्रपति शासन आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं। हालांकि संविधान में राष्ट्रपति शासन इस शब्द का प्रयोग नहीं है, उस शब्द में इसमें संवैधानिक तंत्र की विफलता का प्रयोग है, हालांकि वही चीज है। राज्यपाल के प्रतिवेदन से या अन्यथा, यानी कि राज्यपाल के प्रतिवेदन से मतलब राज्यपाल के द्वारा पता चल जाए, राज्यपाल महोदय राष्ट्रपति को बता दें कि यहाँ पर इस राज्य का प्रशासन संवैधानिक अनुसार नहीं चलाया जा रहा, संविधान के अनुसार नहीं चलाया जा पा रहा है, तो राष्ट्रपति महोदय वहां पर राष्ट्रपति शासन लागू कर सकते हैं। तो राज्यपाल के माध्यम से या राष्ट्रपति अन्यथा, अन्यथा का मतलब राष्ट्रपति को अन्य किसी भी प्रकार से पता चल जाए। हालांकि दिल्ली में राज्यपाल नहीं होता, दिल्ली में उपराज्यपाल होता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी, तो इसलिए वहां एलजी के माध्यम से, उपराज्यपाल के माध्यम से ये लागू कौन करता है, राष्ट्रपति के द्वारा लागू किया जाता है इसको। इसकी घोषणा जो है प्रारंभ में 2 माह के लिए लागू होती है, वैलिड होती है। जब राष्ट्रपति शासन की घोषणा की जाती है तो सब प्रारंभ में इसको 2 माह के लिए वैलिड होता है और 2 माह के अंदर संसद के दोनों सदन अर्थात लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदन से साधारण बहुमत से अलग अलग प्रस्ताव को पास करना होता है। अगर साधारण बहुमत से संसद के दोनों सदन अलग अलग से प्रस्ताव से को पास कर देते हैं इसी प्रस्ताव को राष्ट्रपति शासन वाला, तो वो 6 माह के लिए विस्तार हो जाता है उसका। पहली बार में 6 माह के लिए विस्तार हो जाता है। दूसरी बार भी अगर विस्तार करना हो तो यही प्रक्रिया है, तो दूसरी बार भी इसी प्रक्रिया से साधारण संसद के दोनों सदनों के अलग अलग साधारण बहुमत से प्रस्तावित करके और 6 महीने के लिए विस्तार किया जा सकता है दूसरी बार भी। लेकिन तीसरी बार जब विस्तार करना हो तो तीसरी बार विस्तार करना हो तो 2 शर्तें चाहिए, 2 शर्तें पूरी होनी आवश्यक है तीसरी बार विस्तार करने के लिए। पहली शर्त यह है कि कम से कम उस राज्य में राष्ट्रीय आपात अर्थात इमरजेंसी लगना चाहिए, कम से कम ये है। इमरजेंसी क्या होता है, राष्ट्रीय आपात क्या होता है, आगे बात करेंगे अभी इसी विडियो में। तो कम से कम इमरजेंसी उस राज्य में, उस क्षेत्र में कम से कम इमरजेंसी लगना चाहिए। उस पूरे राज्य में न लगा हो तो उस राज्य के किसी क्षेत्र में कम से कम इमरजेंसी लगना चाहिए।
<clears throat> और दूसरी कंडीशन ये है कि भारत का निर्वाचन आयोग ऐसा प्रमाणित कर दे कि इस समय उस क्षेत्र में चुनाव करवाया जाना संभव नहीं, ऐसा माहौल नहीं है कि हम चुनाव करवा पाएंगे उस क्षेत्र में, ये प्रमाण पत्र निर्वाचन आयोग द्वारा प्रयुक्त हो जाना चाहिए। तो ये तक दो कंडीशन अगर फुलफिल हो जाता है तो तीसरी बार भी इसे इसी प्रकार से इसी प्रक्रिया से संसद के साधारण बहुमत से ही 6 माह के लिए विस्तारित किया जाता है, तीसरी बार भी विस्तारित किया जाता है, इसी प्रकार से आगे विस्तारित किया जा सकता है। लेकिन किसी राज्य में अधिकतम अवधि जो है 3 वर्ष होती है, 3 वर्ष से अधिक समय तक राष्ट्रपति शासन नहीं रखा जा सकता है। हालांकि इसके कुछ अपवाद भी मिले हैं, जैसे पंजाब में, वो बात नहीं करते हैं। तो <clears throat> किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की अवधि अधिकतम 3 साल तक हो सकती है। इसकी समाप्ति कैसे होती है? राष्ट्रपति द्वारा अपनी घोषणा को कभी भी वापस लिया जा सकता है, वापस लेकर समाप्त कर सकता है, या संसद द्वारा अनुमोदन न किए जाने पर संसद द्वारा, यानी कि 2 महीने के बाद अगर संसद साधारण बहुमत से अनुमोदन नहीं करती है तो विस्तारित नहीं होगा, और विस्तारित नहीं होगा तो स्वतः समाप्त हो जाएगा। उसके बाद शर्तें पूरी न होने पर तीसरी बार विस्तार करने के लिए 2 शर्तें चाहिए, एक राष्ट्रीय आपात लगना चाहिए, एक निर्वाचन आयोग द्वारा प्रमाण पत्र चाहिए कि चुनाव नहीं करवाया जा सकता है। ये शर्तें अगर नहीं पूरी होती हैं तो स्वतः समाप्त हो जाएगा फिर तीसरी बार के लिए। इसका प्रभाव क्या पड़ता है? राष्ट्रपति शासन लागू हो जाने पर क्या प्रभाव पड़ता है? पहला प्रभाव तो यही पड़ता है कि राज्य की प्रशासनिक शक्ति का प्रयोग राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। राष्ट्रपति अपने स्वयं के द्वारा या अपने प्रतिनिधि के द्वारा वहां का शासन चलाते हैं। राज्य की विधानमंडल वहां के शासन नहीं चलाती है, राष्ट्रपति शासन चलाते हैं। और राष्ट्रपति स्वयं भी चला सकते हैं, स्वयं का मतलब कि केंद्र के द्वारा, अथवा अपने प्रतिनिधि के द्वारा भी चला सकते हैं। प्रतिनिधि का मतलब कि अगर वह राज्य है तो राज्यपाल के द्वारा, या दिल्ली की बात है तो उपराज्यपाल वहां पर तो उपराज्यपाल के द्वारा शासन चलाया जा सकता है। राज्य सूची के विषय पर कानून बन सकता है या अध्यादेश जारी किया सकता है। हम जानते हैं कि राज्य सूची के विषय पर राज्य विधानमंडल कानून बनाता है, लेकिन जब राष्ट्रपति शासन लागू हो जाए तो राज्य सूची के विषय पर भी केंद्र कानून बनाएगा, केंद्र की संसद कानून बनाएगी। तथा अध्यादेश सामान्य परिस्थितियों में राज्य सूची के विषय पर एलजी या वहां का राज्यपाल अध्यादेश जारी करते हैं, अब केंद्र के द्वारा अध्यादेश जारी किया जा सकता है। अध्यादेश एक ऐसा कानून होता है जब संसद का सत्र न चल रहा हो और तुरंत किसी इमरजेंसी में किसी कानून की जरूरत पड़ जाए तो अध्यादेश राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश जारी करके इसे लागू कर दिया जाता है कानून के रूप में। राज्य विधानमंडल को भंग भी किया जा सकता है या निलंबित अवस्था में रखा जा सकता है। निलंबित अवस्था में रखने का मतलब कि सस्पेंड करके रखा जा सकता है कि जब तक राष्ट्रपति शासन है तब तक साइड में रहे, और राष्ट्रपति शासन जब समाप्त हो जाएगा तो अपना विधानमंडल चलाएंगे, राज्य विधानमंडल अपना शासन चलाएंगे। या भंग कर देना यानी कि मतलब कि पुनः चुनाव करवाए जाएंगे, अब वहाँ वो जो सरकार है वो काम नहीं करेगी, पुनः से चुनाव करवाना पड़ेगा। तो ये दोनों संभव है। हालांकि इससे व्यक्ति के मौलिक अधिकारों पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, लोगों के मौलिक अधिकार इससे प्रभावित नहीं होते हैं राष्ट्रपति शासन से, तथा हाई कोर्ट अर्थात न्यायपालिका की शक्तियों पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता है राष्ट्रपति शासन लागू होने से। 352 हमने बताया कि तीसरी हमने बताया कि rashtrapati shasan को तीसरी बार लागू करने के लिए दो शर्तें पूरी होने चाहिए। एक राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात होना चाहिए, दूसरा निर्वाचन आयोग द्वारा प्रमाण पत्र चाहिए। निर्वाचन आयोग ऐसा प्रमाणित कर दे कि हम चुनाव नहीं करवा पाएंगे, ऐसा माहौल नहीं है। तो राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात क्या होता है, जिसे इमरजेंसी बोलते हैं, इमरजेंसी क्या होता है इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आर्टिकल संविधान के अनुच्छेद 352 में राष्ट्रीय आपात अर्थात इमरजेंसी का वर्णन है। ये तीन आधारों पर इमरजेंसी लग सकता है, युद्ध, बाह्य आक्रमण एवं सशस्त्र विद्रोह। बस तीन ही आधार है और तीन ही आधार पर इसको लगाया जा सकता है। युद्ध मतलब किसी देश के साथ भारत का युद्ध हो जाए उस समय इमरजेंसी लगाया सकता है। बाह्य आक्रमण का मतलब कोई अन्य देश भारत पर आक्रमण कर दे तो उस समय इमरजेंसी लगाया जा सकता है। और तीसरा है सशस्त्र विद्रोह, यानी कि देश के अंदर ही बड़े स्तर पर अस्त्र शस्त्र के साथ विद्रोह हो जाए तो उस समय भी इमरजेंसी लगाया जा सकता है। तो तीन ही आधार। हालांकि सशस्त्र विद्रोह 1978 में डाला गया था, इससे पहले सशस्त्र विद्रोह की जगह पर आंतरिक अशांति थी। 1978 में ही सशस्त्र विद्रोह डाला गया था आंतरिक अशांति की जगह। और दूसरी प्रावधान यह भी किया गया था कि मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश जरूरी है, यानी कि मंत्रिमंडल में कैबिनेट मंत्री के जितने भी मंत्री होते हैं, कैबिनेट स्तर के जितने मंत्री हैं उनको मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से कहा जाता है। तो मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश होनी चाहिए, मौखिक सिफारिश से काम नहीं चलता है। लिखित रूप में राष्ट्रपति को प्रतिवेदन देंगे कि यहाँ पर राष्ट्रीय आपात लगाया जाए तो राष्ट्रपति लगाएगा, तो लिखित सिफारिश जरूरी होती है। इसकी घोषणा जो होती है, इमरजेंसी की घोषणा एक माह के लिए लागू होती है, प्रारंभ में एक माह के लिए। जिस प्रकार से rashtrapati shasan प्रारंभ में 2 माह के लिए लागू होता है, लेकिन ये प्रारंभ में एक माह के लिए लागू होता है। इसकी घोषणा संसद द्वारा अनुमोदन एक माह के बाद क्या होगा, संसद द्वारा पुनः अनुमोदन होगा। वहां पर राष्ट्रपति की घोषणा भी 2 माह के बाद संसद द्वारा अनुमोदन करना पड़ा साधारण बहुमत से, लेकिन यहाँ एक माह के बाद भी संसद द्वारा अनुमोदन, लेकिन विशेष बहुमत से यहाँ अनुमोदन करना पड़ेगा। राष्ट्रीय आपात इमरजेंसी के समय विशेष बहुमत से अनुमोदन करना पड़ेगा। विशेष बहुमत का मतलब 2/3, 66%। ये 6 माह के लिए विस्तारित होगी, वह भी 6 महीने के विस्तारित हुआ था, वहां भी ये भी 6 महीने के लिए विस्तारित होगी पहली बार। उसके बाद दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार, जितनी बार चाहे 6 माह के लिए विस्तारित किया जा सकता है, संसद विस्तारित कर सकती है विशेष बहुमत से। इसके कोई लिमिट नहीं है कि कितनी बार किया जा सकता है कितनी बार नहीं, जितनी बार चाहे किया जा सकता है। राष्ट्रीय आपात अर्थात इमरजेंसी की समाप्ति कैसे हो सकती है? देखिए, पहली बात यही है कि राष्ट्रपति जब चाहे अपनी घोषणा को वापस ले सकता है और घोषणा करके इमरजेंसी को समाप्त कर सकता है, जैसे rashtrapati shasan को कर सकता है। संसद द्वारा अनुमोदन न किए जाने पर, अर्थात संसद अनुमोदन न करे, विशेष बहुमत से अगर अनुमोदन न कर पाए संसद तो स्वतः समाप्त हो जाएगा। और तीसरी चीज है कि लोकसभा द्वारा साधारण बहुमत से, अगर लोकसभा चाहती है कि नहीं इमरजेंसी समाप्त होना चाहिए और राष्ट्रपति नहीं भी चाहते हैं तो भी लोकसभा साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करके इसको समाप्त कर सकती है, इमरजेंसी को समाप्त कर सकती है। राष्ट्रीय आपात के परिणाम देखिए, और जो भी जो है कि लोग राष्ट्रपति की बात कर रहे हैं हम कि राष्ट्रपति चाहे चाहें तो राष्ट्रपति तभी चाहते हैं जब मंत्रिमंडल चाहता है, और मंत्रिमंडल तभी चाहता है जब उसका प्रमुख अर्थात प्रधानमंत्री चाहता है। तो व्यवहार में सब कुछ प्रधानमंत्री के इर्द गिर्द घूमता है। राष्ट्रीय आपात के परिणाम क्या होते हैं, इमरजेंसी के परिणाम क्या होते हैं? देखिए, राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकता है, केंद्र कानून बना सकता है राज्य सूची के विषय पर, या अध्यादेश जारी भी कर सकता है, जैसे राष्ट्रपति शासन में बताए। मौलिक अधिकार निलंबित किए सकते हैं। यह मुख्य रूप से मौलिक अधिकारों का निलंबन के लिए ही होता है इमरजेंसी। मौलिक अधिकार को निलंबन के लिए ही इमरजेंसी लागू की जाती है। तो इसलिए पहला काम तो यही होता है कि लोगों के मौलिक अधिकार सस्पेंड कर दिए जाते हैं। मौलिक अधिकार यानी भाग 3 में जो मूल अधिकार है आर्टिकल 12 से 35 वो सस्पेंड हो जाते हैं। लोकसभा का कार्यकाल प्रति बार एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है, यानी कि जब चाहें प्रस्ताव पारित करके लोकसभा का कार्यकाल एक वर्ष के लिए, फिर एक वर्ष के लिए, फिर जितनी बार चाहे एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। राज्य की प्रशासनिक शक्ति केंद्र नियंत्रण में हो सकती है, यानी कि राज्य की जो प्रशासनिक शक्ति हो वो केंद्र के नियंत्रण में हो जाएगी। जिस प्रकार से राष्ट्रपति शासन में हुई उस प्रकार से इमरजेंसी में या राष्ट्रीय आपात में भी हो सकती है। तो ये राष्ट्रीय आपात है। तो दिल्ली में क्या राष्ट्रपति शासन लगेगा या नहीं लगेगा, इसके बारे में अभी तो कुछ कहना वाजिब नहीं होगा। देखिए, दिल्ली में क्या बात है, दिल्ली में संवैधानिक तंत्र की विफलता किस प्रकार से हो रही है, दिल्ली में संवैधानिक क्या, कैसे हम बोलें कि संवैधानिक तंत्र विफल हो रहा है दिल्ली में। देखिए, दिल्ली में लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी का मानना यह है, एलजी का कहना यह है कि मंत्री जब हम बैठक कर रहे हैं तो मंत्री बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं, मंत्री बैठक में शामिल नहीं हो रहे क्योंकि मंत्री तो सरकार के हैं और एलजी से खफा है और एलजी उनसे खफा है। तो इसलिए एलजी का कहना यह है कि मंत्री बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं, कि मीटिंग बुला रहे हैं, बैठक बुला रहे हैं तो मंत्री शामिल नहीं हो रहे हैं। और सरकार का कहना यह है, वहाँ की सरकार, दिल्ली की सरकार का कहना यह है कि वहाँ की प्रशासनिक व्यवस्था जो है, ऑफिसर्स हैं, जो अधिकारी हैं, वो बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं। जब कैबिनेट स्तर के जब सरकार उनकी बैठक बुला रही है तो वो बैठक में शामिल नहीं रहे हुए हैं। तो दोनों एक दूसरे पर ब्लेम लगा रहे हैं। इसी आधार पर जो है कि ये एक बैकग्राउंड तैयार किया जा रहा है, संवैधानिक तंत्र की विफलता दिखाने का एक बैकग्राउंड तैयार किया जा रहा है धीरे धीरे करके। अब क्या होता है आगे चलकर तो समय ही बताएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नहीं किया है तो, और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।